नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने Channel STUDY4WIN में। रात के साढ़े नौ का है साथ और आइए करते हैं यूपी पुलिस की बात। जी हाँ दोस्तों, अगर आप कर रहे हैं यूपी पुलिस की तैयारी तो STUDY4WIN है सभी चैनल्स पे भारी। आपके यूपी पुलिस के आवेदन शुरुआत हो गए हैं 19 नवंबर से 8 दिसंबर तक में आपको आवेदन कर लेना है और उसके साथ साथ ही आपके अपने Channel STUDY4WIN के इसकी तैयारी भी स्टार्ट हो गई है। आपको संपूर्ण तैयारी कराई जाएगी, जो भी आपके सिलेबस में है उसमें हर एक टॉपिक पर आपको वीडियोस प्रोवाइड किए जाएंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सामान्य विज्ञान के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की, ठीक है। तो वीडियो आपकी होने वाली है बहुत ही इंपॉर्टेंट और ज़्यादातर वीडियोस आपको मिलेंगे ट्रिक बेसिस पे, ट्रिक बेस्ड पे आपको वीडियोस प्रोवाइड किए जाएंगे, तो एक भी वीडियोस मिस करने में आपका बहुत ही लॉस है। और इसी तरीके के शानदार नोट्स पाने के लिए जो आप व्हाट्सएप नंबर ये देख रहे हैं 9496369356, इस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं और शानदार नोट्स एवं शानदार पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो बिना कोई देरी के शुरू करते हैं अपनी ये इम्पोर्टेंट वीडियो, जिसमें हम पहले बात करेंगे vitamin व उनके रासायनिक नामों को याद करने की ट्रिक की, ठीक है। ऐसे ही चीज़ों को हमें रटना नहीं है, अब चीज़ों को हमें समझते हुए एक बार में ही तैयार करना है। तो ये बहुत पूछा जाता है vitamin और उनके रासायनिक नाम, तो इसको ट्रिक के माध्यम से समझेंगे। बहुत ही मज़ेदार आपकी ट्रिक है और ट्रिक है आपकी रथ एक टॉफ़ी, ठीक है। जो ऊपर आप देख रहे हैं A B C D E के, ये vitamin के नाम है, ठीक है। ये vitamin के आपके नाम है, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E और vitamin के। इस तरीके से vitamin को आपको याद रखना है। तो सबसे पहले रा यानी vitamin ए के आपका जो रासायनिक नाम है वो है आपका रेटिनॉल, ये है आपका ए के लिए, ठीक है, vitamin ए। इसके बाद था थायमीन, ये है आपका vitamin बी के लिए, ठीक है। रथ ए और बी, रेटिनॉल और थायमीन, vitamin ए और vitamin बी। इसके बाद है आपका एक, इसमें ए से एस्कॉर्बिक एसिड, ये है आपका vitamin सी के लिए, और ए के ऊपर आप देख रहे हैं सी लिखा हुआ है तो vitamin सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। इसके बाद का, तो का का आपका रासायनिक नाम है कैल्सीफेरॉल और ये है आपका vitamin डी के लिए, ठीक है। और का के ऊपर आप देख भी रहे हैं कि डी लिखा हुआ है तो रथ एक। अब समझते हैं टॉफ़ी को, तो टॉफ़ी में टा से है आपका टोकोफेरॉल, यानी ये है आपका vitamin ई के लिए, ठीक है, vitamin ई टोकोफेरॉल, और टॉ के ऊपर आपका ई लिखा हुआ है। और टॉफ़ी, फी से आपका फिलोक्विनॉन, यानी ये है आपका vitamin के के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से आपके A B C D E K के लिए जो ट्रिक है उनके रासायनिक नाम याद करने की वो है रथ एक toffee, retinol, thiamine, ascorbic acid, calciferol, tocopherol और phylloquinone, A B C D E K, ठीक है।
दोस्तों वीडियो अगर आ रहा है पसंद तो वीडियो को आपको करना है ज़्यादा से ज़्यादा लाइक। जितना ज़्यादा आप करेंगे लाइक उतना ज़्यादा हमें मिलेगा मोटिवेशन, हमें ये पता चलेगा कि हाँ हमारी ये सर्च, हमारी ये मेहनत आपको आ रही है बहुत ज़्यादा पसंद। और टाइमिंग आपको याद रखनी है दोपहर में एक बजे और रात में साढ़े नौ बजे, ठीक है। आपको जो भी आपके टॉपिक्स हैं, आपके सामान्य हिंदी, आपके सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, गणित, तर्क शक्ति यानी रीजनिंग, सारे टॉपिक्स आपको कराए जाएंगे और बहुत ही ईजी वे में। तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और टाइमिंग्स वीडियो की याद रखिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे घुलनशील vitamin की, यानी जल में घुलनशील vitamin और वसा में घुलनशील vitamin, ये भी आपके बहुत पूछे जाते हैं। अगर किसी एग्जाम में आपका सामान्य विज्ञान का टॉपिक है तो vitamin से संबंधित ये प्रश्न आने ही आने हैं, उनके रासायनिक नाम और जल तथा वसा में घुलनशील vitamin. तो इसके लिए आपकी ट्रिक है, बेचारी जल में घुली बाकी वसा में बसी। बी और सी आप देख रहे हैं, बेचारी के ऊपर लिखा हुआ है मतलब vitamin बी और विटामिन सी। तो बेचारे, जो बेचारे बेचारे होते हैं वो क्या जल पीकर ही काम चलाते हैं, और जो अच्छे लोग होते हैं वो क्या थोड़ी वसायुक्त चीज़ें खाते हैं, महंगी चीज़ें खाते हैं, अच्छी चीज़ें खाते हैं। इस तरीके से भी आपको इसे याद रखना है। तो जो लोग बेचारे हैं, जो बेचारी है वो क्या बी और विटामिन सी, यानी किसमें घुलनशील है, जल में घुलनशील। vitamin बी तथा विटामिन सी आपके हैं जल में घुलनशील। बाकी वसा में बसी, यानी बाकी जो आपके vitamin बचे यानी ए डी ई के, आपके vitamin कितने हैं, vitamin A B C D E K. तो बेचारी से बी और सी ये है आपके जल में घुलनशील vitamin. अब बाकी वसा में बसी, यानी बाकी जो अभी आपके vitamin बचे ए डी ई के, वो आपके किस में घुलनशील हैं, वो आपके वसा में घुलनशील। तो बी तथा सी जल में घुलनशील और बाकी बचे vitamin ए डी ई के आपके वसा में यानी फैट में घुलनशील है, ठीक है। तो ये थी दोस्तों आपके सामान्य विज्ञान के टॉपिक में vitamin से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही जानदार और शानदार ट्रिक। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो आया होगा पसंद। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को करना है आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, और जिन्होंने अभी तक नहीं किया STUDY 4 WIN को सब्सक्राइब, तो चैनल को कर ले सब्सक्राइब और बेल आइकन को, घंटी के निशान को भी कर ले प्रेस, जिससे आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलने लगे। इस चैनल पे आपको STUDY 4 WIN पे आपको सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी बहुत ही ईजी वे में और सारे टॉपिक वाइज कराई जाएगी, तो एक भी वीडियोस मिस मत करिए। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। कल रात में साढ़े नौ बजे फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, जिसमें आपके लिए होगी एक और शानदार और धमाकेदार ट्रिक। तब तक के लिए सभी को ऑल the best. अपना ख्याल रखिए, वीडियोस को रेगुलरली कंटिन्यूसली देखते रहिए। सभी को शुभ रात्रि, नमस्कार।